हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक इंपॉर्टेंट खबर जो कि फिलहाल बाजार में अभी अभी आते हुए देखने को मिल रही है। बट सबसे पहले ये रिपोर्ट के जरिए खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है। रिपोर्ट मतलब एक रिपोर्ट यहाँ पे निकाली जा चुकी है किनके द्वारा, जे एम फाइनेंशियल्स के द्वारा। सो ऐसे बहुत सारे अलग अलग रिपोर्ट्स यहाँ पे निकलते रहते हैं जिनको हम लोग स्टडी करने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। और किस चीज़ की रिपोर्ट देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो दोस्तों nifty 50 rebalancing, इसकी रिपोर्ट फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो nifty 50 rebalancing क्या होता है, आप सभी लोगों को पता है। nifty में 50 शेयर्स है और ये 50 शेयर्स परमानेंट नहीं होते, इसमें हम लोगों को कुछ एडिशन होते हुए देखने को मिल जाता है एंड कुछ डिलीशन, मतलब कोई ना कोई स्टॉक आता है, कोई ना कोई स्टॉक बाहर भी चला जाता है। और इसी से रिलेटेड फिलहाल यहाँ पे एक रिपोर्ट निकलते हुए देखने को मिले कि इस वक्त की अगर हम लोग बात करें, साल में आप सभी लोगों को पता है दो बार rebalancing हम लोग को देखने को मिल जाती है। सो सितंबर में एक्चुअल rebalancing हम लोग को एक्टिव होते हुए देखने को मिलेगी। अगस्त मंथ तक हम लोग को पता चल जाता है कि कौन यहाँ पे एंटर करने वाला है, कौन निकलने वाला है। एंड इसी से रिलेटेड बताया जा रहा है कि कौन सा स्टॉक की पॉसिबिलिटी इस वक्त वो nifty 50 का पार्ट बने। एंड आप सभी लोगों को पता है जो भी मेजर इंडेक्स है इसका पार्ट यहाँ पे बनता है वो एक अच्छी बात मानी जाती है, ठीक है। क्योंकि अगर देखा गया तो इंडेक्स फंड में पैसा लोग लगाते हैं, कुछ ऐसे म्यूचुअल फंड से सिर्फ nifty 50 से, मतलब जो इंडेक्स में जो स्टॉक्स है उन्हीं में ही पैसा लगाते हैं, ठीक है। विदेशी इन्वेस्टर का भी पैसा आ जाता है तो उन स्टॉक्स में अच्छा खासा क्या आ जाता है, इनफ्लो आ जाता है पैसे का। एंड सेम वाइस वर्सा कि अगर कोई एक्सक्लूड हो रहा है तो उनसे वो पैसा निकाला भी जाता है। सो, कौन से स्टॉक ऐसे हैं जहाँ पे हम कह सकते हैं कि इस वक्त nifty 50 rebalancing के वक्त हम लोग को वो nifty 50 का पार्ट बनते हुए देखने को यहाँ पे मिलेंगे, तो उसी से रिलेटेड ये रिपोर्ट देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, फिलहाल अगर देखा गया दोस्तों तो पहले दो स्टॉक्स बताए जा चुके हैं कि ये nifty 50 का पार्ट बनेंगे, बट यहाँ पे उसके बीच में एक थोड़ी सी कहानी में ट्विस्ट भी रहने वाली है, ठीक है। अगर वो कहानी में ट्विस्ट एकदम सही ढंग से बैठ जाती है ना, तो ये दो स्टॉक्स के बदले दूसरे कोई दो स्टॉक्स है वो ऐड हो सकते हैं, ठीक है। मतलब ये एग्जैक्टली मैं क्या बोल रहा हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं नॉर्मल चीज़ों के साथ। नॉर्मल चीज़ मतलब कौन से स्टॉक यहाँ पे ऐड हो सकते हैं, ठीक है। सो आप सभी लोगों को पता है nifty 50 में ऐड होने के लिए छः कंडीशंस रहती है, ठीक है। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपको जानना है लिंक मैंने ऊपर आई बटन पे दे दिया है, चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो। FREE Stock Market Classes करके हमारा दूसरा चैनल है जहाँ पे मैं शेयर बाजार आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाता हूँ, वहाँ पे इस पॉइंट को मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि छः के छः पैरामीटर्स जो कंपनियां फुलफिल करती है वो यहाँ पे एलिजिबल हो जाती है nifty 50 में एंटर करने के लिए, ठीक है। सो ये छः कंडीशन में देखा गया तो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन कौन सी होती है? इंपॉर्टेंट मतलब हम कह सकते हैं कि पांच कंडीशन, ऐसे बहुत सारे स्टॉक आपको मिलेंगे जो पांच कंडीशन को फुलफिल करते हैं बट एक कंडीशन को फुलफिल नहीं करते हैं। सो वो कौन सी कंडीशन होती है? यूजुअली फ्यूचर एंड ऑप्शन वाली, ठीक है। अगर कोई स्टॉक फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं है वो nifty 50 का पार्ट नहीं बन सकता, ठीक है। ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स है जो कि छः में से पांच कंडीशन फुलफिल करते हैं बट एफ एन ओ में ना होने के कारण वो इंडेक्स का पार्ट नहीं बन सकते। सो ये चीज़ें भी हम लोग को देखने को मिल जाती है। बट फिलहाल अगर देखा गया तो ऐसे कंपनियां जो कि छः के छः कंडीशंस यहाँ पे फुलफिल करती है, उसमें अगर देखा गया तो दो कंपनी ऐसी है जो कि nifty 50 का पार्ट बन सकती है according to the JM financials, वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। उसमें से पहली कंपनी जिसका आप कह सकते हैं नॉमिनेशन कि सबसे ज़्यादा चांसेस है nifty 50 में ऐड होने का, वो है दोस्तों टाटा ग्रुप की Trent company. Yes, Trent company की बात करेंगे, छः में से छः कंडीशन हम लोग को फुलफिल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो ये nifty 50 में एंटर करने के लिए एलिजिबल तो है, होगा नहीं होगा वो तो बात की बात है, वो हम लोग को अगस्त मंथ में पता है यहाँ पे चल जाएगा, ठीक है। सो Trent लिमिटेड देखा गया तो मार्केट कैप भी देख सकते हैं, पौने दो लाख करोड़ का मार्केट कैप है, काफ़ी बड़ी कंपनी है। nifty 50 में कितने सारे कंपनीज है उनमें से ही देखा गया तो इस कंपनी का मार्केट कैप बड़ा देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो Trent लिमिटेड देखा गया तो आप देख सकते हो दोस्तों छः कंडीशन में से सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन भी देखने को मिल रहा है, कौन सा, कि डेरिवेटिव में भी है। डेरिवेटिव मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शन में भी ट्रेड करता है। सो ये भी चीज़ चाहिए, मतलब Trent लिमिटेड हम यहाँ पे कह सकते हैं according to the JM financial कि इस वक्त nifty 50 का दावेदार यहाँ पे बन सकता है करके, बनेगा नहीं बनेगा अगेन कह रहा हूँ वो बात की बात है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें सेकंड कंपनी, वो है सरकारी company Bharat electronic limited BEL, ठीक है। ये jm financial की रिपोर्ट है। सर ये कंपनी क्यों नहीं, वो कंपनी क्यों नहीं, वो मुझे नहीं पता भाई, वो jm financials को आप पूछ लेना। jm financial ने अपने स्टडीज़ के हिसाब से यहाँ पे बताया है कि छः में से छः कंडीशन फुलफिल करने वाली अगर कोई और नियरेस्ट अगर कोई कंपनी है वो है BEL, and उनके अकॉर्डिंग अगर देखा गया इस वक्त nifty 50 में दो rebalancing हो सकता है करके। अगेन कह रहा हूँ होगा नहीं होगा we don't know, दो होगा या फिर एक होगा, एक भी होगा तो उसमें से क्या Trent ही होगा या फिर BEL होगा वो भी पता नहीं, बट ये इसकी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बताई जा रही है करंट सिनेरियो के हिसाब से। सो BEL भी अगर देखा गया तो दो लाख करोड़ का मार्केट कैप है भाई इस कंपनी का, ठीक है। एंड ये भी कंपनी अगर आप चेक करोगे भारत इलेक्ट्रॉनिक तो आप यहाँ पे इजीली चेकआउट कर सकते हैं, ये भी डेरिवेटिव सेगमेंट में है, ठीक है। मतलब छः में से छः कंडीशन फुलफिल यहाँ पे हो रही है, ठीक है। तो फिलहाल तो देखा गया तो पहला जो पार्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है according to the JM financials BEL and उसी के साथ साथ Trent लिमिटेड, ये दो कंपनी nifty 50 के पार्ट यहाँ पे बन सकते हैं। इसके सबसे ज़्यादा क्लोज चांसेस है, अगेन कह रहा हूँ according to the JM financials. Then अगर हम लोग बात करें, जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे इफ बट भी लग रहा है, इफ बट मतलब थोड़ा सा कहानी में ट्विस्ट हो सकता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि छः कंडीशन होती है, उसमें से काफ़ी सारी कंपनियां पांच कंडीशन फुलफिल करती है और एक कंडीशन फुलफिल नहीं कर पाती है, वो कौन सा होता है, फ्यूचर एंड ऑप्शन। सो दोस्तों अगर देखा गया तो ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो कि छः में से पांच कंडीशन फुलफिल कर रही है, बट फ्यूचर एंड ऑप्शन वाला कंडीशन फुलफिल यहाँ पे अभी तक नहीं कर पा रही है। बट ये जो फाइनल डिसीजन लिया जाएगा कि कौन सी कंपनी nifty 50 में एंटर करेगी, उसके पहले दोस्तों फ्यूचर एंड ऑप्शंस में एक बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शंस में भी एक लिस्ट निकलने वाली कि किन कंपनीज को फ्यूचर एंड ऑप्शन में ऐड किया जाए और किन को निकाला जाए।
सो अगर देखा गया है कि आज के दिन में दो ऐसी कंपनियां हैं जो कि nifty 50 में देखा गया तो सबसे स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे एंटर हो सकती है, बट because of वो फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं है, इसलिए वो nifty 50 के पार्ट नहीं बन पा रही है। पर अगर वो फ्यूचर एंड ऑप्शन में अगर ऐड हो जाती है, जो कि अभी हम लोग को जून में ही देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हम BEL and उसी के साथ साथ Trent की बात यहाँ पे कर रहे थे, उससे ज़्यादा चांसेस इन दो कंपनीज का बन सकता है according to the JM financial. वो कौन सी कंपनी है? तो पहली company Jio financial services. Yes दोस्तों, जेएफएस की बात करें तो इसका मार्केट कैप है सवा दो लाख करोड़ का। बट अगर आप देखोगे, ये देखिए jio financial सर्विसेज, यहाँ पे आप लोगों को इक्विटी एसएलबी डेरिवेटिव नजर नहीं आ रहा है, मतलब ये फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं है। बट जैसे मैंने कहा कि ये जो फाइनल डिसीजन लिया जाएगा कि कौन सी कंपनी को nifty 50 में डालना है, उसके पहले फ्यूचर एंड ऑप्शन का ही rebalancing देखने को मिलने वाला है। एंड अगर उस वक्त अगर Jio financial services future and option में अगर ऐड किया जाता है तो, तो jio financial सर्विसेज के एंटर करने के चांसेस सबसे ज़्यादा हो जाएंगे, ऐसा जेएम फाइनेंशियल्स का यहाँ पे मानना है। होगा नहीं होगा वो तो देखना पड़ेगा, पहले तो एफएनओ में ऐड हो, अगर एफएनओ में ही ऐड नहीं होंगे तो टाटा बाय बाय, कोई सेंस बनता ही नहीं है। Then एक ऐसी और एक कंपनी है जिसका नाम है Zomato. यस, Zomato भी देखा गया तो इसका भी मार्केट कैप देखोगे अभी डेढ़ लाख करोड़ से भी पार हम लोग को जाते हुए देखने को मिल चुका है। बट इसका भी सिनेरियो वैसा ही है, कौन सा, कि यहाँ पे वो डेरिवेटिव में नहीं है, फ्यूचर एंड ऑप्शन में नहीं है। बट अगर देखा गया अगर ये भी फ्यूचर एंड ऑप्शन में अगर ऐड हो जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे बताया जा रहा है कि जियो फाइनेंशियल्स एंड Zomato ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दावेदार देखने को मिले जो nifty 50 में ऐड हो सकते हैं। बट अभी तक फिलहाल हम कह सकते हैं कि छः में से पाँच कंडीशन फुलफिल होने के कारण, और एक कौन सा नहीं, एफएनओ में फिलहाल तो ये नहीं है, इसीलिए यहाँ पे देखा गया तो चांसेस यहाँ पे किसके बोले जा रहे हैं, Trent लिमिटेड के एंड BEL के according to the JM financials. तो ये फिलहाल तो सिनेरियो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। Then अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो आप सभी लोगों को पता है Entry होगी तो किसी ना किसी की Exit भी तो होगी, तो Exit से रिलेटेड किसके ऊपर लटकती हुई खतरे की तलवार हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, ऐसे तीन स्टॉक्स के नाम फिलहाल तो जेएम फाइनेंशियल्स ने यहाँ पे बताया है। इसका अर्थ ये बिल्कुल नहीं होता है कि ये कंपनियां बर्बाद हो गई करके, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। बट फिलहाल अगर देखा गया तो ऑब्वियसली nifty 50 जैसे बड़े इंडेक्स से Exit होना मतलब काफ़ी सारे म्यूचुअल फंड वहाँ से अपना पैसा निकाल लेंगे, इंडेक्स फंड वाले अपना पैसा निकाल देंगे, जो स्पेसिफिकली nifty 50 वाले स्टॉक में ही निवेश करते हैं वहाँ से वो उनका पैसा Exit होते हुए देखने को मिलेगा, तो स्टॉक स्ट्रगल करते हुए देखने को मिल जाते हैं। उनमें तीन स्टॉक्स के लिस्ट में पहला नाम है यहाँ पे Divis Lab का। सो डिवीज लैबोरेटरीज देखा गया तो कंपनी तो एकदम कमाल की है, बट फार्मा सेक्टर में देखा गया डाउनफॉल इस कंपनी के लिए सबसे बड़ा सरदर्द यहाँ पे बन चुका है। पिछले साल भर में देखा गया थर्टी परसेंट के रिटर्न है, बट टॉप लेवल से जो हम लोग को थोड़ा डाउनफॉल देखने को यहाँ पे मिला था। तो फिलहाल कंपनी का जो मार्केट कैप एंड बाकी के कंडीशंस देखने को मिल रहे हैं उसमें अगर देखा गया तो इसका नाम फिलहाल तो जेएम फाइनेंशियल्स ने यहाँ पे मेंशन करके रखा हुआ है। Then इसके बाद अगर देखा गया तो L and T Infotech Mindtree, इसका भी नाम देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो हाल ही में ये लिस्ट मतलब एंटर यहाँ पे किया था अभी। उसके बाद IT stock भी हम लोग को डाउन देखने को मिला था, तो इस चीज़ के चलते अभी इसका भी नाम फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी तक तो Exit नहीं हुआ है बट पॉसिबिलिटी है। एंड तीसरा अगर कोई है वो है हीरो मोटोकॉर्प। सो अगर देखा गया इन तीन स्टॉक में से अभी फिलहाल सबसे ज़्यादा अगर कोई कमज़ोर यहाँ पे चल रहा है, कमज़ोर किस हिसाब से हम कहते हैं मार्केट कैप के हिसाब से, तो डिवीज का मार्केट कैप कितना है एक लाख उन्नीस हज़ार crore. Then L and T Infotech Mindtree एक लाख पैंतालीस हज़ार करोड़। चलो ये तो ठीक है। एंड हीरो मोटोकॉर्प की बात करें तो एक लाख पंद्रह हज़ार करोड़। सो डेफिनेटली यूजुअली अगर देखा गया तो एक तारीख तय की जाती है दोस्तों। यूजुअली कैसा होता है, मान लीजिए कि थर्टीएथ जून 2024, ठीक है, ये अगर तारीख रहेगी तो चेक करेंगे कि भाई थर्टीएथ जून 2024 पे ऐसी कौन सी कंपनी है जो कि सबसे कमज़ोर यहाँ पे देखने को मिल रही है nifty 50 में और उसको निकाला जाता है। सो करंट सिनेरियो के हिसाब से इन तीन कंपनीज के नाम देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। बट अभी थर्टीएथ जून तक क्या पता पासा पलट जाएगा, क्या पता किस कंपनी में क्या गजब की तेज़ी आ जाए और उसका मार्केट कैप एकदम शूट हो जाए और दूसरी कोई कंपनी सामने आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। ये एक सिनेरियो हम लोग को कब देखने को मिला था पता है, येस बैंक के वक्त, कि येस बैंक तो एग्जिट होने वाला था, सबको ही पता है, but suddenly India Bull Housing Finance की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो कंपनी एकदम कोलैप्स हो गया और उसका मार्केट कैप येस बैंक से भी पुअर हो गया और येस बैंक जो बाहर निकलना यहाँ पे चाहिए था तो इंडिया बुल्स में हम लोगों को वो सारी चीज़ें होते हुए देखने को मिली थी। तो कुल मिला के कहानी यही बनती है दोस्तों कि आखिर में किसका मार्केट कैप सबसे नीचे यहाँ पे चला जाता है एंड बाकी के भी कंडीशंस को देखा जाता है, उसको यहाँ पे फिलहाल इंडेक्स से ड्रॉप यहाँ पे किया जाता है। बट फिलहाल इन तीन कंपनीज का परफॉर्मेंस हम यहाँ पे कह सकते हैं थोड़ा सा डाउटफुल नजर यहाँ पे आ रहा है जेएम फाइनेंशियल्स के हिसाब से। तो इसलिए आप यहाँ पे देख सकते हो जेएम फाइनेंशियल्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जियो एंड उसी के साथ साथ Zomato ये nifty ज्वाइन करेंगे if added to the F N O, ठीक है। तो ये rebalancing के पहले एफ एन ओ वाला भी rebalancing देखने को मिलेगा। बट अगर मान लीजिए एफ एन ओ में यहाँ पे Zomato जेएम मतलब jio Finance अगर ऐड नहीं होते हैं तो फिर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जैसे उन्होंने यहाँ पे बताया जेएम फाइनेंशियल्स ने, तो फिर Trent एंड BEL के ही चांसेस हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड अगर ऐसा हुआ तो इस चीज़ के चलते जो इनफ्लो रहेगा Trent में 412 मिलियन डॉलर का हो सकता है एंड BEL में समवेयर अराउंड 392 मिलियन डॉलर का यहाँ पे हो सकता है। ये अनुमान फिलहाल तो जेएम फाइनेंशियल्स ने सामने यहाँ पे रखा हुआ है। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये फिलहाल तो अनुमान है, ये एक्सपेक्टेशन है, ये कोई गारंटी होती नहीं है। हमेशा याद रखना, अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो B is equal to B, यही फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बिजनेस देखकर ही बाइंग करनी होती है, बाकी इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। तो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। एंड इस प्रकार के और भी रिपोर्ट्स आएंगे, ये तो जेएम फाइनेंशियल्स का रिपोर्ट था, ठीक है। देखा गया तो नुवामा का भी रिपोर्ट निकलता है इस चीज़ के चलते, नमुरा का भी निकलता है, बट नुवामा का रिपोर्ट सबसे ज़्यादा फोकस में रखा जाए। और भी कुछ पॉपुलर रिपोर्ट्स रहते हैं जो nifty 50 rebalancing के चलते काफ़ी पॉपुलर रहते हैं, सो उनका भी रिपोर्ट आएगा, वो भी हम लोग देखेंगे, जो यूजुअली सटीक रहता है वो भी मैं आपके सामने जब आ जाएगा तो मैं आप लोगों के सामने वो पेश कर दूंगा। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।